नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस नए साल में। आज है 31 दिसंबर 2022, आज साल का आखिरी दिन है। आप सभी को नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं। और हम लोग ZENOGA चैलेंज 2022 को कंप्लीट कर रहे हैं आज। कल से 23 स्टार्ट करेंगे। <laughs> आज हम लोग पढ़ने वाले हैं विल फोर्स। कुछ लोग उसको will power भी बोलते हैं। How to use your will power for spiritual development. अगर आप दिन में पहुंचना चाहते हैं, रोशनी में पहुंचना चाहते हैं, तो अंधेरे का इस्तेमाल करके नहीं पहुंच सकते। सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपके हिसाब से सिन, पाप, दोष, ये क्या होता है? कुछ आइडिया?
किसी का रेप कर देना, मर्डर कर
रेप होता है, मर्डर, इस टाइप की चीज़ें सिन होती है ना? ZENOGA के हिसाब से नहीं होता। ये किसी चीज़ का रिजल्ट होता है, ये एक्सप्रेशन है पाप का, कोई और चीज़ है पाप। ZENOGA के हिसाब से अगर आपके mind में माइनस रिजल्टेंट इंटेंसिटी है तो यही पाप है। रिजल्टेंट इंटेंसिटी का मतलब है आपके mind की थॉट्स, इमोशंस और एक्टिविटीज़ का पॉजिटिव होना या नेगेटिव होना, स्ट्रांग होना या वीक होना। अगर एक थॉट आपके अंदर में पॉजिटिव है तो पॉजिटिव रिजल्टेंट इंटेंसिटी है। अगर एक पॉजिटिव थॉट है लेकिन बहुत वीक थॉट है तो वो पॉजिटिव लेकिन वीक रिजल्टेंट इंटेंसिटी है। आपके अंदर में एक नेगेटिव और स्ट्रांग इमोशन है तो वो नेगेटिव रिजल्टेंट इंटेंसिटी है। तो एक आदमी अगर किसी का बलात्कार करता है तो बहुत स्ट्रांग नेगेटिव रिजल्टेंट इंटेंसिटी है उस आदमी का। ये क्यों ऐसे देखना है? ताकि हम उसको हेल्प कर सकें और बाकियों को भी हेल्प कर सकें। अगर आप किसी को पापी बोल देते हैं तो उसका पाप खत्म नहीं हो जाता। हम किसी चीज़ के लिए बहुत रिग्रेट फील कर लेते हैं तो हमारे अंदर का दोष खत्म नहीं हो जाता। तो उस हिसाब से कोई आदमी पापी कौन है जिसके अंदर में बहुत ज़्यादा हाई माइनस रिजल्टेंट इंटेंसिटी है। इस सीरीज में आप जो कुछ भी सीखेंगे उसको अप्लाई करके आप अपनी माइनस रिजल्टेंट इंटेंसिटी को प्लस बना सकते हैं। और अगर आप लगे रहे, गिव अप नहीं किया, तो प्लस ZENOGA यूनिट हासिल कर सकते हैं। वो बहुत ज़्यादा होती है, बिलियंस, 15 बिलियन से भी ज़्यादा यूनिट होती है। थॉट्स की और इमोशंस की ताकत होती है उसमें। आपने कहानी सुनी होगी वाल्मीकि की, किस तरह से वाल्मीकि एक डाकू थे, वो बन गए साधु। नहीं सुनी? रामायण लिखी थी उन्होंने। ठीक सेम कहानी आपने अंगुलीमाल की सुनी होगी। तो उनके पाप धुले कैसे? उन्होंने जो भी टीचिंग्स पढ़ी, सुनी, उसको अप्लाई किया और उस एप्लीकेशन की वजह से उनका minus resultant plus resultant intensity हो गया। ऐसे एक छोटा सा डाकू हमारे यहाँ भी था, वैभव शुक्ला।
ZENOGA कहती है अगर हमारे आसपास में बुराइयां हैं और इंसान उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, कोई इंसान, इसका मतलब है कि वो फ्री एजेंट है। वो अगर चाहे तो अपने अंदर की बुराइयां और आसपास की बुराइयां ख़त्म कर सकता है। अगर आप ये कहते हैं नहीं नहीं सब भगवान कर रहा है, तो आप उस इंसान की मौकरी कर रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं उसका। तब आप ये कह रहे हैं कि वो नपुंसक है, कुछ कर नहीं पाएगा। अगर इस दुनिया में कोई ऐसा भगवान है जो इंसान को कठपुतली की तरह चलाता है, उससे बुराई कराता है, उससे भलाई कराता है, जैसे कठपुतली के शो होते हैं, तो ऐसा भगवान तो एकदम निर्दयी भगवान है, हार्टलेस भगवान है। एक आदमी से बुराई कराता है और उसी को रिग्रेट भी कराता है। ये आइडिया मेरे को बहुत पसंद नहीं आया। ZENOGA के हिसाब से जिन लोगों ने भी इस आइडिया को प्रपोज किया है, प्रमोट किया है, वो सब कम बुद्धि के लोग थे या कम बुद्धि वालों के लिए इसको प्रमोट किया गया था। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक इंसान की लाइफ किस पॉइंट से मीनिंगफुल होना शुरू होती है? किस पॉइंट से एक आदमी ये कहता है कि इस ब्रह्मांड में मेरी वजह से कुछ चेंज आने वाला है? उसी को ZENOGA क्रिटिकल सर्टेन स्टेज बोलती है। उसके पहले आप केवल एक इंसान हैं, आम आदमी हैं, आप सेंसेस हैं, आपको अपने जीप के लिए खाना बनाते हैं, अपने कंफर्ट के लिए अपना परिवार बनाते हैं, अपने आप को सर्वाइव कराने के लिए आप कमाते हैं, आप अपने लिए कमाते हैं, लेकिन इस ब्रह्मांड में आपकी वजह से कोई चेंज नहीं होता। आप ऐसे ही हैं जैसे कि एक पेड़ में छोटा सा पत्ता, लेकिन एक पॉइंट आता है जिसमें आप इस यूनिवर्स के लिए एक इंपॉर्टेंट एंटिटी हो जाते हैं। वो पॉइंट कौन सा है? उसको ZENOGA बोलती है क्रिटिकल सर्टेन स्टेज। जो इंसान क्रिटिकल सर्टेन स्टेज पे पहुंच जाता है, उस आदमी की के होने की वजह से इस ब्रह्मांड में एक बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट आता है। जब तक आप क्रिटिकल सर्टेन स्टेज पे नहीं पहुंच जाते, इसका मतलब ये नहीं है, तब तक ये मत सोचिएगा कि आपके ऊपर नेचर के लॉज अप्लाई नहीं करते, और ये भी मत सोचिएगा कि आप फ्री नहीं हैं। हम सबके पास थोड़ी सी फ्रीडम होती है, बहुत थोड़ी सी, वो एक माइक्रो सेकंड में ख़त्म हो जाती है। हमारे सामने दो ऑप्शन रखे हैं, एक ऑप्शन दूसरे से थोड़ा सा बेटर है, एक ऐसा ऑप्शन है जो हमको सही डायरेक्शन में ले जाएगा और एक ऐसा ऑप्शन है जो हमको प्लेजर की तरफ लेके जाएगा, डिस्ट्रैक्ट करेगा। वो चॉइस हमारे पास है। अगर हम ये कहते हैं मैं कैसे रोक सकता था अपने आप को उस प्लेजर से, तो हमने वो चॉइस किसी और को दे दिया। एक गुलाम हम नहीं है, ये बॉडी गुलाम है लेकिन हम नहीं है। हमारे अंदर में एक डिवाइन फ्रैगमेंट है, एक बॉडी है, लेकिन दोनों के बीच में एक ऐसी एंटिटी है जिसको हम mind कहते हैं, वो चूज करती है। बहुत अच्छी स्टोरी है रामायण में। सीता जी का हरण होता है, लेकिन रावण उनको उठा के नहीं ले जा पाता है। रावण उनसे भिक्षा मांगता है, सीता जी उसको भिक्षा देती है, लेकिन एक लक्ष्मण रेखा खींची गई थी, अगर उस रेखा के अंदर रहती रावण उनको छू नहीं पाता।
तो रावण ने जानबूझ के उनको कहा कि बाहर निकल के आओ। वो लक्ष्मण रेखा क्या है? चॉइस की। वो या तो अपने आप को बचा सकती थी या तो अपने आप को उस खतरे में डाल सकती थी। वो चॉइस हम सबके पास होती है, हम भूल जाते हैं, दूसरी बात है, बट हम सबके पास होती है।
रा- रावण ने वहाँ के कहा था कि बाहर निकल के मुझे दो मैं
रावण आया था उनको हरण करने के लिए, किडनैप करने के लिए। रावण बदला लेने के लिए आया था, लेकिन यहां पर रावण कोई और नहीं है। यहां पर हमारे कॉन्शियसनेस का, हमारी अवेयरनेस का हरण करने के लिए रावण आता है। अब ये है लक्ष्मण रेखा, अगर इसको ऑन किया या इसको जेब में रखा तो गई सीता, हरण हो गई। अगर इसको लॉक करके, इसको ऑफ करके, कहीं ड्रॉर में बंद करके उसकी चाबी माता पिताजी को दे दिया तो आप बचे रहेंगे। मुझे ये सवाल पूछना है कि आखिर वो लक्ष्मण रेखा खींची क्यों गई थी? क्योंकि कुछ न कुछ तो डाउट था।
हाँ।
ये लक्ष्मण रेखा हमारे फ्री विल और हमारी स्लेवरी के बीच की रेखा है। कुछ एक्टिविटीज है जो हमको स्लेव बनाती है। आज मैंने ऑलमोस्ट पांच मिनट तक के लिए, कंटिन्यूअस पांच मिनट तक के लिए शॉर्ट्स देखा। मैंने लक्ष्मण रेखा क्रॉस कर दी थी। फिर मैं ऐसे किया करके बाहर निकल के आ गया। कार्टून्स में होता है ना, फिर होश में आया। सच पूछिए तो हमको मिलती है फ्री विल जब हम क्रिटिकल सर्टेन स्टेज के पास पहुंचते हैं। तब अपनी फ्री विल को, अपनी स्वेच्छा को इस धरती में हम किसी भी चीज के साथ यूज कर सकते हैं। तब ब्रह्मांड का विल और हमारा विल एक होता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उसके पहले हमारे पास कोई फ्रीडम नहीं है, चूज करने की फ्रीडम नहीं है। ये पूरा ब्रह्मांड फिजिकली परेशान है, वो इवॉल्व होने की कोशिश कर रहा है और इसको इवॉल्व करने में हम सबकी मदद चाहिए। जैसे जैसे आप क्रिटिकल सर्टेन स्टेज पे पहुंचते हैं, वैसे वैसे आप इंडिविजुअल रहना बंद कर देते हैं, आप कॉस्मिक हो जाते हैं और आप इस पूरे ब्रह्मांड की एवोल्यूशन में पार्ट देते हैं। हमने पहले पढ़ा है कि एक आदमी फोर आउट ऑफ फाइव सेंटर्स में काम कर सकता है। पांच सेंटर कौन कौन से हमारे Brain के?
आई
आई, ई, एस, एम, और पांचवा है इंट्यूशन सेंटर। उस पर हम लोग काम नहीं कर पाते। चारों का एग्जाम्पल दीजिए। आई का एग्जाम्पल किताब को ध्यान से पढ़ना, ई का एग्जाम्पल गुस्सा होना, और कोई ऐसा बताइए जिसमें एकदम पता नहीं चलता, ऐसा वाला ई बताइए। खाने में थोड़ा ज्यादा खाना, हम्म, दुखी होना, हम लोगों को पता नहीं चलता, हम दुखी हो जाते हैं। एस का एग्जाम्पल दीजिए,
मास्टरबेट करना,
मास्टरबेट करना, और एम का एग्जाम्पल
बॉडी का
मूवमेंट, बॉडी का मूवमेंट। अब इन पांचों में से किस सेंटर से आप काम करेंगे, ये फ्रीडम आपके पास है, लेकिन आमतौर पे आदमी इस फ्रीडम को गलत तरीके से इस्तेमाल करता है। मैं फिर से रिपीट करूं, आपके पास चार बोतल में चीजें रखी हैं, एक में शराब है, एक में कोल्ड ड्रिंक है, एक में क्लीन वाटर है और एक में मेडिकेटेड वाटर है। अब आपके पास फ्रीडम है कौन सी बोतल से पिएंगे आप। फ्रीडम तो है, लेकिन उस फ्रीडम में कहीं ना कहीं मैं चाहता हूं कि आप सही चीज करें, लेकिन आम आदमी क्या करता है, अक्सर गलत चीज करता है। अगर आपने शराब की तरफ हाथ बढ़ाया तो आप नशे में ही जाएंगे। इस फिजिकल वर्ल्ड में अगर आपने ई और एस, नेगेटिव ई और एस में अपनी एक्टिविटीज की तो आप बंधन की तरफ ही जाएंगे। अब ध्यान से सुनिए, आपके आसपास में हजारों लाखों लोग हैं जो कि हमेशा बंधे हुए हैं, बॉन्डेज में हैं, परेशान हैं। इसका मतलब ये तीनों चीजें नहीं हैं। कौन सी तीनों चीजें? कि किसी इंसान को भगवान ने मना कर रखा है कि तुम फ्री नहीं होगे। लोग बोलते हैं सर हमको फ्री होना है, एनलाइटेंड होना है। किसी ने मना नहीं किया है तुम्हें, दरवाजा खुला हुआ है, जाना है खाली। और इसका ये भी मतलब नहीं है कि पूरी दुनिया फंसी हुई है। कुछ लोग ऐसे हैं जो फ्री हो चुके हैं, तुम ही खाली बंधे हो। कई लोग हैं जो फ्री हो चुके हैं। आज अगर आप बॉन्डेज में हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप फ्री नहीं हो सकते, आप फ्री हो सकते हैं। ये तीनों चीजें आपके लिए सही हैं। देखिए, हमारा मन जो होता है ना, वो ऐसे ट्रिक करके थॉट्स घुमाता है जब हम दुखी होते हैं, यार मैं नहीं कर सकता यार, सब देखो आसपास में, सबको देखो, दुखी दुख है। इसी दुखी दुख में कृष्ण और बुद्ध भी थे, उनको हमारा दिमाग पकड़ता ही नहीं है। इसी दुख को देख करके बुद्ध भाग गए वहां से, दुख में से निकल के भाग गए। हम नहीं देख पा रहे हैं। एक बड़ी खराब चीज बोलनी मुझे आपको, बहुत ही खराब चीज, आपके शायद दिल को हर्ट हो जाए, बुरा लग जाए। आप और हम, हर इंसान बाय बर्थ क्रिमिनल है। चाहे आप अपनी इंस्टिंक्ट बोल लीजिए, अपनी एजुकेशन बोल दीजिए, चाहे अपनी पेडिग्री, मतलब आपके पूर्वज के हिसाब से भी, हम सब क्या हैं? क्रिमिनल्स हैं। क्यों क्रिमिनल्स है भाई? अगर हमारे से कोई गलती हो सकती है तो हम क्रिमिनल हैं। एक सांप को आप क्यों जंगली जानवर बोलते हैं?
क्योंकि वो काट सकता है।
क्योंकि काटता नहीं है, काट सकता है। आप शेर से क्यों भागते हैं? क्योंकि वो खा सकता है और अपने आप को बड़ा मासूम समझते हैं। आपको मालूम है जितना खतरनाक सांप का काटना है उतना ही खतरनाक इंसान का काटना है। सच बता रहा हूं मैं। अगर किसी इंसान ने दूसरे इंसान को दांत से काट लिया और खून निकाल दिया तो पॉइजनस होता है वो। हमने मेडिकल में पढ़ा है, it is one of the most poisonous thing in the world. जाने मत काटिए अपने आप को। हम सबके सब बायोलॉजिकल एक्शंस और केमिकल रिएक्शंस हैं। हमारी बॉडी ही बनी है केमिकल से। केमिकल्स मतलब दो तीन केमिकल को ऐड करो, फट करके फट सकता है वो। वो हम हैं। कभी देखा है गुस्से में हम कैसे फटते हैं? अगर हमारे अंदर वो चीज नहीं है तो हम कैसे फटते हैं? एक जेन मॉन्क था, उसके पास एक दूसरा कॉमन आदमी रहता था, बहुत ही कॉमन, बहुत ही कॉमन। वो आके हमेशा इस मॉन्क को पूछता था, आग है? आग। उस जमाने में माचिस नहीं हुआ करती थी, लोग पत्थर से आग जलाते थे, बड़ी मुश्किल से आग जलती थी। तो ये बोलता था मैं खाना नहीं बनाता हूँ, मैं भीख मांग के लाता हूँ, खाता हूँ। बार बार पूछे आग है, आग है, आग है। फाइनली क्या हुआ बताया ना, एक दिन गुस्सा आ गया वो, नहीं है मेरे पास आग।
गुस्सा आ गया।
तो उसने क्या पूछा, कहां से निकाला तुमने?
कहाँ से आई फिर?
वो उसको पूछ पूछ के उसकी आग को, उसके इंस्टिंक्ट को, उसके अंदर के क्रिमिनल को निकाल रहा था। हम सबको लगता है कि अगर हम पढ़े लिखे हैं तो हमारे एक्शंस हमारी पढ़ाई के ऊपर और हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। अगर अच्छे माहौल में तो अच्छे तरीके से बिहेव करेंगे और वाइस वर्सा। हम सब अंदर से जानवर हैं और जानवर मौका खोजता है बाहर निकलने का, सांप की तरह फन निकालते हैं रात को। हमारे अंदर में हर चीज डिपेंड करती है equilibrium and non equilibrium of centres के ऊपर। जिस इंसान ने अपने IESM को बराबर कर रखा है उससे तो गलतियां होने के चांसेस कम होंगे एंड वाइस वर्सा। अगर आप इस चीज़ के ऊपर ध्यान नहीं देंगे तो आपसे मिस्टेक होने के 100% चांस होंगे। कल एनटीपीसी दादरी से एक आदमी ने अपनी गाड़ी निकाली, जा रहा था वो कहीं मंदिर अंदर जा रहा था घूमने के लिए, और रास्ते में अंधेरे में कोहरे में 18 फीट गड्ढे में उसकी गाड़ी गिर गई। बीच रोड पे गिरी, साइड में गिरी, पता नहीं, बट गिर गया वो, मर गया आदमी। हम सब के सब केमिकल्स हैं। हम सोचते हैं हम, हम समझदार लोग हैं, हम अवेयर लोग हैं, ये गलती हमारे साथ नहीं होगी। जो ऐसा सोचता है उसी के साथ गलतियां होंगी। हम जब दूसरों को बुरा बोलते हैं तो हमको अपने आप से पूछना चाहिए कि क्या हमसे गलती नहीं होती? जब कभी हम कोई करेक्टिव मेथड अप्लाई नहीं करते, अपनी सेल्फ एनालिसिस नहीं करते हैं, तो हमसे गलतियां होती हैं, तो सामने वाले से भी तो हो सकती हैं। और हम लोग क्या करते हैं, बाद में रिग्रेट करते हैं। तो हमको ये समझना पड़ेगा, रिग्रेट ऐसा है जैसे कि एक आदमी जो प्यास से मर गया है उसको आप पानी पिला रहे हैं। अगर आप कभी फ्यूचर में कोई गलती करने वाले हैं और उसको पहले से ठीक नहीं करते हैं तो आप क्रिमिनल ही हैं। बाद में करेंगे क्या? जब गलती हो जाएगी उसके बाद ठीक करेंगे उसको। सवाल तो यह है कि हम कौन सी चीज को कर सकते हैं पहले ही अपने अंदर के क्रिमिनल को खत्म करने के लिए। अगर वो बीमारी है तो उसको ठीक करने के लिए पहले ही क्या कर सकते हैं? आज एक कॉमन आदमी के पास उतनी चीजें हैं जितनी आज से 100 साल पहले राजाओं के पास भी नहीं थी। जितनी फिल्में आज एक बच्चा देख सकता है उतने तो राजा अकबर, जो उस जमाने के मोस्ट पावरफुल मैन थे, उनके पास नहीं थी। नेटफ्लिक्स था उनके पास? <laughs> नेटफ्लिक्स नहीं था उनके पास। <laughs> गीजर था उनके पास? गीजर नहीं था। एयर कंडीशन नहीं था, बताओ। लेकिन ये अच्छी खबर नहीं है, ये बुरी खबर है। पहले तो बेचारे बैठे बैठे लोग आपस में दिन भर खेत में बैठा करते थे, धूप सेका करते थे, शाम को जल्दी सो जाया करते थे, सुबह जल्दी उठ जाया करते थे, क्योंकि और कोई ऑप्शन था ही नहीं। आज डिस्ट्रैक्ट होने के ऑप्शंस कहीं ज़्यादा हैं। अब समझिए कि क्यों हम लोग इतने परेशान हैं, क्यों इतने क्रिमिनल हैं। क्योंकि हमारे Brain में दो ग्रुप में लोग रहते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज बनी हुई है हमारे Brain में।
एक तरफ एक स्ट्रांग पार्टी है, एस सेंटर और ई सेंटर मिलकर काम करती है। एस सेंटर अकेले भी काम कर सकता है, हमारे अंदर जो इंस्टिंक्ट है, जानवर जो है, वो अकेले भी काम कर सकता है, लेकिन ई सेंटर को हमेशा एस सेंटर की मदद चाहिए होती है, तभी उसको स्ट्रांग फील होता है। इन सब में सबसे सीनियर कौन है? हमारा इंटेलिजेंस, आई सेंटर। लेकिन ये क्वेश्चन पूछना चाहिए, सीनियर क्यों है? एक सीनियर आदमी किसी कंपनी में, पता है सीनियर क्यों होता है? मान लीजिए चार मैनेजिंग डायरेक्टर्स है, उसमें सबसे सीनियर मैनेजिंग डायरेक्टर, मालिक नहीं, मैनेजिंग डायरेक्टर सीनियर क्यों है? क्योंकि उसका उसका कॉन्टैक्ट है बॉस के साथ, मालिक के साथ। ऐसे ही हमारे आई सेंटर का पॉसिबल कनेक्शन है इंट्यूशन सेंटर के साथ, सेक्शन टू बी के साथ, सेक्शन थ्री और फोर के साथ। इंटेलिजेंस का है, हमारे अंदर के इमोशन और इंस्टिंक्ट, हमारे अंदर के जानवर का कनेक्शन नहीं है गॉड के साथ। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट चीज, जैसे आई सेंटर है, ई सेंटर है, एस सेंटर है, ये तीनों प्लैनेट्स की तरह है। ग्रह, ग्रह में होता है रोटेशन और होता है रेवोल्यूशन। हर ग्रह की अपनी रोटेशन और अपनी रेवोल्यूशन होती है, किसी की कम किसी की ज्यादा होती है, उसी हिसाब से वो सूरज के पास या सूरज से दूर होता है। ठीक ऐसे ही हमारे आई ई एस की अपनी रोटेशन है और रेवोल्यूशन है, और उस रोटेशन और रेवोल्यूशन की वजह से उसमें फोर्स है। ये सब रिवॉल्व करते हैं अंदर के डिवाइन फ्रैगमेंट के चारों तरफ, लेकिन भूल जाते हैं, उनको पता ही नहीं है। नॉर्मली हमारा एस सेंटर किस चीज के चारों तरफ रिवॉल्व करता है? सेंसेशन की तरफ, सेक्स की तरफ। इसलिए सेक्स की बातें, सेक्स की फिल्में, सेक्स, सेक्स और सेक्स। उससे पहले जब तक बच्चा होता है तब तक उसके लिए टॉयज और खाना। हमारा एस सेंटर रिवॉल्व करता है सेक्स की तरफ, ई सेंटर रिवॉल्व करता है इमोशंस की तरफ, आई सेंटर रिवॉल्व करता है अरे क्या जान लूं, क्या जान लूं, कैसे निकलूं, कैसे निकलूं। लेकिन एक्चुअली इन सबको एक साथ मिलकर के रिवॉल्व करना चाहिए डिवाइन फ्रैगमेंट की तरफ जाना चाहिए वहां। इसी वजह से रेवोल्यूशन और रोटेशन की वजह से अपने हर एक सेंटर में बनता है एक फोर्स, उसी को बोलते हैं विल फोर्स या तो will power, जो कि आई सेंटर का होता है प्लस और माइनस फोर, ई सेंटर का होता है प्लस और माइनस डेढ़ सौ, एस सेंटर का होता है प्लस और माइनस डेढ़ सौ, एम सेंटर का होता है प्लस और माइनस सौ, और फाइनली इंट्यूशन सेंटर का होता है प्लस और माइनस दो सौ। सबसे ज्यादा फोर्स होता है आई सेंटर में,
आई में कितना?
प्लस और माइनस चार सौ। ई एस दोनों मिलकर के तीन सौ हो जाता है, उसके बाद एम सेंटर को मिला करके चार सौ हो जाता है, इसलिए हमेशा उसको बीट कर देते हैं
एम में कितने हैं? सौ।
सौ। और इसलिए हर बार आई सेंटर कुछ भी करने की कोशिश करता है उसको दबा देते हैं ई और एस और एम। अब आज की वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, जब भी हम will power बोलते हैं तो ऐसा लगता है जैसे कि बस करके दिखाऊंगा ऐसा, लेकिन ऐसा है नहीं। will power मतलब आपने एक चाबी ली और गाड़ी में डाला, कार में ऑन किया, तो हम्म, पूरा इंजन चालू हो जाता है। उसके बाद आपने नीचे क्लच दबाया, गियर चेंज किया, एक्सेलेटर दबाया, गाड़ी चलना शुरू हो जाती है। इस दो तीन मूवमेंट से जो आप हाथ से और पैर से करते हैं, गाड़ी के अंदर में ढेर सारी मशीनें काम करती हैं।
हम्म हम्म हम्म
ऐसे ही हमारे Brain में अगर हम राइट मूवमेंट्स सीख लेते हैं तो ढूं पूरा फोर्स क्रिएट होता है और आपसे राइट एक्शन करा सकता है। और अगर आप ये नहीं जानते तो आप ट्राई करते रहेंगे, हिम्मत करते रहेंगे, अपने आप को जोश दिलाते रहेंगे, मोटिवेशन देते रहेंगे, लेकिन कुछ कर नहीं पाएंगे।
हम्म
जैसे बचपन में मैं जब गाड़ी में बैठता था, कार चलाने तो आती नहीं थी, मैं मुंह से आवाज़ निकालता था और गाड़ी चलती नहीं थी।
रूम।
तो जो भी अपने आप को हिम्मत दिलाते हैं, जोश दिलाते हैं वीडियोस के ज़रिए, मोटिवेशनल टॉक्स के ज़रिए, अपने आप ही पॉजिटिव टॉक्स के ज़रिए, वो will power नहीं है। will power है अंडरस्टैंडिंग I E S M, उनकी वर्किंग और उनके ऊपर सही तरीके से करेक्टिव मेथड्स को अप्लाई कर पाना, इसको सीखना। अदरवाइज आप कभी भी will power को यूज़ नहीं कर पाएंगे और हमेशा ब्लेम करते रहेंगे। इसलिए don't be blindly forcing things on yourself. इसलिए मैंने शुरू की थी आज की वीडियो पाप से और पापी से। वो बेचारे कुछ नहीं करते हैं, गलतियां करते हैं, कंफ्यूज होते हैं और रोते हैं, फिर भीख मांगते हैं, कोई हमको हेल्प करो। कोई और आपको हेल्प नहीं कर सकता, किसी और ने आपको बांधा नहीं है, आपके ही अपने सेंटर्स की कमी है, उसको ना समझना आपकी कमी है। जैसे कोई आदमी साइकिल पे बैठे गिर जाए, फिर साइकिल पे बैठे गिर जाए, तो कौन उसको चला सकता है? कौन चला सकता है? किसी आदमी को साइकिल पे कौन चलवा सकता है? खुद ही चलाना पड़ेगा, उसको सीखना पड़ेगा खुद ही। जैसे बैलेंसिंग सीखनी होती है, ऐसे ही आई और ई एस इन सब की बैलेंसिंग सीखनी पड़ेगी, और तभी आपके अंदर में फोर्स इकट्ठा होगा। इसी को सीखने को हम लोग कहते हैं ZENOGA basic and advance course. ये एक साइंस है जो आप यहाँ पर सीखते हैं, और इसको अगर आप हमारे साथ सीखना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, और भी ढेर सारे कोर्सेज हैं, और इसके अलावा हमारे साथ आप पर्सनली मिल सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं, हमारे साथ ज़ेनोगी बन सकते हैं, इस मूवमेंट को दूर दूर तक पहुंचा सकते हैं हमारे साथ। मैं पर्सनल ज़ेनोगीज तैयार करूंगा और उनके ज़रिए हम लोग हज़ारों ज़ेनोगीज बनाएंगे ऑल ओवर द वर्ल्ड. अगर आप इस यात्रा में हमारे साथ होना चाहते हैं तो ये नंबर है, इस पर कॉन्टैक्ट करिए। लेकिन उसके लिए पहले आपको ZENOGA basic advance course complete करना पड़ेगा दोस्तों। ठीक है, बाय।